गुड इवनिंग एवरीवन तो लास्ट क्लास में जो पढ़ाया आपने रिवीजन किया होगा सारा चीज़ें, सारी चीज़ें। लाइक हम लोग एड्स कंप्लीट किए थे लास्ट लेक्चर में। बहुत कॉमन कॉमन पॉइंट जो था, वो आपको ध्यान तो रखना ही है। साथ में उसमें कौन सा टेस्ट होता है, कैसे हम लोग पता करते हैं कि एड्स कैसे स्प्रेड करता है, मोड ऑफ़ ट्रांसमिशन, कब फ़र्स्ट टाइम एड्स आइडेंटिफाई हुआ था 1981, एचआईवी का फुल फॉर्म, एड्स का फुल फॉर्म, एलाइसा का फुल फॉर्म जो कि टेस्ट था, डायग्नोस्टिक टेस्ट, तो ये सब चीज़ें आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब जो नेक्स्ट एनसीईआरटी में जो डिजीज़ दिया हुआ है वो किसका है? cancer का है, ठीक। तो cancer सबसे पहले कैसा डिजीज़ है, इन्फेक्शियस है या नॉन इन्फेक्शियस? तो cancer एक नॉन इन्फेक्शियस डिजीज है, ठीक है। Cancer is a non infectious disease, ये इन्फेक्शियस नहीं है, ठीक है। तो cancer अपन स्टार्ट करते हैं। कुछ बेसिक बातें मैं अभी बता देता हूँ ताकि बाद में मेरे लिए थोड़ा इजी हो जाता है, उसको मैं सिर्फ नोट डाउन करा दूंगा लास्ट में कि जैसे कि एड्स का कोई कंप्लीट क्योर नहीं था, ठीक है, ट्रीटमेंट नहीं था। सिमिलरली cancer में भी ये होता है ना कि cancer के स्टेजेस होते हैं। स्टेज वन हुआ cancer का, स्टेज टू हुआ, स्टेज थ्री हुआ, स्टेज फोर हुआ। तो अगर इनिशियली पता चल गया तब तो ठीक है, ट्रीटमेंट है, बट अगर स्टेज थर्ड स्टेज फोर में पता ही चला कि cancer है तब तक काफ़ी लेट हो चुका होता है, ठीक है, तब तक लेट हो चुका होता है, फिर उसमें भी डिले ही कर सकते हैं ट्रीटमेंट को, बट लास्ट स्टेज में या लेटर स्टेज में उसका भी कोई प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं है, ओके। सिमिलरली एड्स के तरह ये भी बहुत खतरनाक dreaded, one of the most dreaded disease, जिसमें कि सिर्फ इंडिया में मोर देन मिलियंस डेथ इनका हो, इस डिजीज़ में होता है, ठीक है। सबसे पहले cancer जो होता है, cancer होता क्या है, कैसे समझेंगे इसको? तो अगर कॉमन लैंग्वेज में बोले किसी को cancer हो गया, मतलब हम लोग क्या समझते हैं, ट्यूमर हो गया, ठीक है, ट्यूमर हो गया। तो cancer में ये होता है ना कि नॉर्मल जो हमारा बॉडी का मैकेनिज्म है वो क्या है, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन नाम का एक मैकेनिज्म होता है कि मान लो सेल क्या है, ग्रोथ करता है प्रॉपर, ये रेगुलेटेड वे में होता है कि जितना सेल का ग्रोथ होना है उतना ही होगा, ऐसा नहीं कि ग्रोथ करते जा रहा है करते जा रहा है। लेकिन जब ये नॉर्मल मैकेनिज्म ब्रेक हो जाता है, break down of normal mechanism of the cell, तब ग्रोथ करते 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 ये ब्रेक हो जाता है और ग्रोथ करते जाता है और वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, ट्यूमर में, ऑन्कोजेनिक ट्रांसफॉर्मेशन। जहां पे भी आपको ऑन्को से रिलेटेड आ जाए, ऑन्को।
यानी ये क्या है? Related to cancer, related to onco, O N C O, ठीक है। इसीलिए बताओ स्टडी ऑफ cancer क्या बोलेंगे? Study of cancer is oncology. यहाँ पे लिख देता हूँ ऑन्को से स्टडी ऑफ cancer को क्या बोलेंगे? एनसीईआरटी में नहीं है बट ये टर्म आया हुआ एनसीईआरटी में, स्टडी ऑफ, सॉरी ऑन्को में लिख दिया, study of cancer. Study of cancer को क्या बोलेंगे? ऑन्कोलॉजी। लॉजी जहाँ पे भी आए मतलब स्टडी, ठीक है। Biology, study of living organism, ठीक है। तो सबसे पहले cancer के लिए one of the most dreaded disease, ये कैसा डिजीज है, इन्फेक्शियस या नॉन इन्फेक्शियस? ये नॉन इन्फेक्शियस डिजीज है, इन्फेक्शन के थ्रू ये नहीं स्प्रेड करता है। इसके लिए एनसीईआरटी में एक टर्म दिया हुआ है, it is the most dreaded, ठीक है, मोस्ट ड्रीडेड मतलब बहुत खतरनाक बीमारी है, ये टर्म को हम ध्यान रखेंगे। More than one million, more than one million death yearly in India, सिर्फ इंडिया में एक मिलियन से ज़्यादा इसका डेथ होता है। नॉर्मली cancer में भी अगर यंग स्टेज में देखें तो लंग्स cancer से लोग काफ़ी ज़्यादा डेथ करते हैं। अभी cancer भी जो है ना, अगर यंगस्टर्स में हो रहा है तो main one of the reason lung cancer का क्या है? स्मोकिंग है। स्मोक कर करके अपना लंग्स को ख़राब कर लेते हैं। उन्हें पता है it may cause cancer, but फिर भी डेथ होता है लोगों का, वो प्रिकॉशन नहीं लेते हैं। और प्रिकॉशन क्या मतलब जानबूझकर वो गलती करते हैं, ठीक है। अब जैसे लंग cancer का स्मोकिंग में तो सिगरेट का जो पैकेट होता है उस पर लिखा हुआ होता है टोबैको या धूम्रपान जान के लिए हानिकारक है, ठीक है, जीवन के लिए हानिकारक है, इससे cancer आदि बीमारी हो सकती है। कोई भी मूवी स्टार्ट होता है उसमें अगर स्मोकिंग का सीन दिखे वहाँ पे भी ये मेंशन होता है। तो गवर्नमेंट अपने तरफ से ऐड के थ्रू सोशल अवेयरनेस पूरा आ, देने की कोशिश कर रही है, और हमें पता भी होता है कि ऐसा करने से ऐसा रिजल्ट आएगा, बट फिर भी हम लोग एनसीईआरटी, इसीलिए जब एनसीईआरटी हम लोग का लास्ट पोर्शन जब पढ़ेंगे, इसको अल्कोहल एंड ड्रग्स वाला पार्ट आएंगे, उसमें लिखा हुआ है कि जो यंगस्टर्स हैं वो कूल कूल फील करने के लिए सिर्फ ड्रग्स का अब्यूज़, ड्रग्स का यूज़ कंज्यूम करते हैं, ठीक है। तो चलिए cancer में आते हैं। तो cancer में क्या होता है कि सबसे पहले ये हम लोग देख लिए मैकेनिज्म क्या है डेवलपमेंट ऑफ cancer को क्या बोलते हैं, oncogenic transformation. Development ऑफ cancer या फिर और ये टर्म आपको ध्यान रखना है, ऑन्कोजेनिक ट्रांसफॉर्मेशन। किसी को ट्यूमर हो जाता है, सिंपल लैंग्वेज में हम लोग क्या कहते हैं कि भाई ट्यूमर हो गया, cancer हो गया, ठीक है। अब इसका जो है ट्रीटमेंट बहुत ज़्यादा रिसर्च का एरिया है, बहुत लोग अभी रिसर्च कर रहे हैं cancer पे कि क्या ऐसा कोई ड्रग्स निकाला जाए, कोई ड्रग्स ऐसा मतलब हंड्रेड परसेंट एफिशिएंट ड्रग्स कि हम इसे दें और ये cancer ठीक हो जाए। आजकल क्या है cancer, आप देखते होंगे बहुत सारे एक्टर एक्ट्रेस, फॉर एग्जांपल सबसे फेमस एग्जांपल क्या है, युवराज सिंह, इंडियन क्रिकेटर, ठीक है। तो युवराज सिंह को जब cancer, ये है कि उन्हें पता चल गया था, ज़्यादा लेट नहीं, मतलब कि अर्ली स्टेज में ही पता चल गया, तो उन्होंने cancer को डिफीट किया। तो इससे क्या पता चला, cancer का ट्रीटमेंट है, बट कब है, जब ये अर्ली स्टेज में पता चलता है तब, ठीक। तो उन, उनको cancer था तो उनका cancer, अ, ट्रीट हुआ, लेकिन इसके बहुत सारे साइड इफेक्ट होते हैं, हेयर लॉस हो जाएगा, ठीक है। नॉर्मली आप देखो, देखते होंगे कि जो भी पर्सन को, अ, ट्रीटमेंट चलता है उसको हेयर पूरा हटा दिया जाता है, ठीक है। बहुत सारे साइड इफेक्ट्स इसके आते हैं, हेयर लॉस और इसके साथ अलग-अलग सिम्टम्स, साइड इफेक्ट इसके, अ, cancer के देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो ऑन्कोजेनिक ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। अब cancer होता कैसे है, ठीक है। Cancer का मतलब क्या समझते हैं नॉर्मली हम लोग, ट्यूमर से समझते हैं, ये सही भी है। Cancer के दो टाइप होते हैं, उसमें एक ट्यूमर होता है मैलिग्नेंट ट्यूमर, अभी हम लोग पढ़ेंगे उसको। उसमें क्या होता है कि जो नॉर्मल सेल है ना, उसमें एक प्रॉपर्टी होती है। नॉर्मली क्या होती है, सेल ग्रोथ करती है कंट्रोल्ड वे में। जब अनकंट्रोल्ड तरीके से सेल का ग्रोथ हो तो cancer को हम लोग क्या बोलते हैं, तो क्या बोलते हैं, अनकंट्रोल्ड, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ ऑफ जब सेल हो, इस कंडीशन को अनकंट्रोल्ड हो जाए, ग्रो करते जाए करते जाए, ट्यूमर का फॉर्मेशन कर, उसको cancer कहता है। अब यहाँ पे एक टर्म आएगा कि जो नॉर्मल सेल होता है ना, नॉर्मल सेल, जो नॉर्मल सेल हमारे बॉडी के जो नॉर्मल सेल ग्रोथ करते हैं, normal cell shows, uh, phenomena of, phenomena of, बहुत इंपॉर्टेंट लिखने जा रहा हूँ, कॉन्टैक्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ये काफ़ी सारे चीज़ें आपको समझ में कि जो नॉर्मल सेल होता है वो कॉन्टैक्ट इनहिबिशन का क्या होगा, कॉन्टैक्ट का मतलब कॉन्टैक्ट हो रहा है, इनहिबिशन का मतलब स्टॉप। मान लो सेल ग्रोथ हो रहा है, ग्रोथ हो रहा है, सेल क्या हो रहा है, ये सेल का ग्रोथ हो रहा है, ग्रोथ हो रहा है, तो एक सेल के कॉन्टैक्ट से दूसरा एक सेल के कॉन्टैक्ट से दूसरा सेल का ग्रोथ इनहिबिट हो जाता है। अब इसे नहीं ग्रोथ करना है, इसको क्या बोलते हैं, कॉन्टैक्ट इनहिबिशन। तो क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा, सॉरी, कि contact inhibition is a property of, contact inhibition is a property of normal cell. रट लेना इसको। 99% लोग इसे गलत करके आ जाते हैं। कॉन्टैक्ट इनहिबिशन जैसे ही देखते हैं, हाँ यार मैंने cancer में पढ़ा था, ये cancer का पार्ट है, cancer सेल का property. No, contact inhibition normal cell का फीचर है, कैरेक्टरिस्टिक्स है। नॉर्मल सेल इसे शो करते हैं। अगर बताओ भाई, नॉर्मल सेल अगर इस फीचर को लॉस कर देगी तभी तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ होगा सेल का। ये फीचर क्या होगा, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ होते जाएगा, होते जाएगा, होते जाएगा, और ये क्या बना लेगी, ये ट्यूमर का फॉर्मेशन कर लेगा, ट्यूमर, ट्यूमर का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो कॉन्टैक्ट इनहिबिशन किसका प्रॉपर्टी है, नॉर्मल सेल का, नॉर्मल सेल का प्रॉपर्टी है। क्लियर है, क्लियर। अब जो कैंसरल सेल है उसमें क्या करते हैं, cancerous cell lost the property of, जो कैंसरस सेल है, the cell lost property of, lost the property of contact inhibition, contact, contact inhibition का प्रॉपर्टी लॉस्ट कर देते हैं, जिसके कारण क्या हो जाता है, सेल का ग्रोथ रैंडम हो जाता है और वो ग्रोथ होते रहती है, होते रहती है और वो cancer सेल में प्रोड्यूस हो जाती है। अब दो तरह के cancer होते हैं, cancer के प्रकार, टू प्रकार के ट्यूमर। हाँ, तो ट्यूमर क्या होता है कि जब बहुत सारे cancer cell continue to divide mass of cell, tumour. यहाँ पे ट्यूमर का एक डेफिनेशन ऐड कर लो। ट्यूमर क्या होता है, तो जब ग्रोथ होता है ना ट्यूमर, एक ग्रोथ, ध्यान से देखो यहाँ पे ग्रोथ होकर के बहुत ज़्यादा ये मास ऑफ सेल जो बना लेता है ये, ठीक है, ये क्लियर। तो ट्यूमर को हम लोग कैसे डिफाइन करेंगे, मास ऑफ सेल्स, जब मास ऑफ, ठीक है, मास ऑफ सेल्स होता है, जब ये अनकंट्रोल्ड डिवीजन होता है, अनकंट्रोल्ड डिवीजन होता है, तो ये क्या करता है, एक मास ऑफ सेल बनाता है जिसको हम लोग ट्यूमर कहते हैं। अब इसके टाइप्स हम लोग देखते हैं। टाइप्स ऑफ ट्यूमर, टाइप्स ऑफ कितने टाइप्स हैं? टू टाइप्स हैं। पहला क्या है? ठीक है, कोई और कलर यूज करते हैं, ग्रीन यूज करता हूँ, ठीक है। पहला क्या है? बिनाइन ट्यूमर। दूसरा क्या है? मैलिग्नेंट ट्यूमर। बिनाइन ट्यूमर दूसरा, दोनों को एक्सप्लेन कर देंगे। दूसरा क्या हो गया? मैलिग्नेंट ट्यूमर। मैलिग अब ये बताओ मैलिग्नेंट जो टर्म है ये हम लोग लास्ट लेक्चर में कहाँ पढ़े थे? रिकॉल करना ये अपने आप से कि हमने कहाँ पढ़ा था, सोचना। याद आया? जब हम लोग malaria पढ़ रहे थे ना, तो malaria में जो प्लाज्मोडियम है जो कॉज करता है malaria, कितने तरह का था? तीन तरह का था, ठीक है, थ्री टाइप्स। कौन कौन सा? Plasmodium vivax, Plasmodium malariae and Plasmodium falciparum. जो इसमें प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम है ना, वो one of the malignant type था, मतलब मोस्ट हार्मफुल था, सबसे ज़्यादा डेंजरस था। तो उसी तरह से जो मैलिग्नेंट ट्यूमर है वो बिनाइन ट्यूमर से बहुत ही ज़्यादा क्या है, हार्मफुल है, और एक्चुअल में यही सबसे ज़्यादा खतरनाक होता है, ठीक है। बिनाइन ट्यूमर तो का ट्रीटमेंट भी है, काफ़ी हद तक ये ज़्यादा स्प्रेड नहीं करता है। बिनाइन ट्यूमर का मतलब क्या होता है कि अगर एक जगह ट्यूमर हुआ, ठीक है, वो नॉर्मली क्या रहेगा, confined to original location, spread नहीं करता है। Do not, do not spread to other part, other part of body, other part of body पे, ठीक है, तो कहाँ रहता है? Remain in its original site. जो ओरिजिनल साइट है वहीं पे ये स्थिर रहता है, पड़ा हुआ रहता है। मान लो कि कहीं ट्यूमर हुआ, सपोज डेट कि हमें ट्यूमर नेक वाले रीजन में ट्यूमर हो गया यहाँ, अगर ये ट्यूमर यहीं पे है तब तो ठीक है। मान लो ये ट्यूमर टूट करके कोई other part of body fluid के थ्रू कोई अदर पार्ट होकर के कहीं और चला गया बॉडी पार्ट में, तो वो ज़्यादा खतरनाक होगा या ये ज़्यादा खतरनाक होगा? तो जो चला गया अदर पार्ट में, एक जगह से क्या पता कहाँ कहाँ जा रहा है, क्या पता डिटेक्ट हो या ना हो, तो वो ज़्यादा खतरनाक है। एक जगह पे हमें पता है कि हाँ इस साइड पे है ट्यूमर, इसे क्या करेंगे, अल्टीमेटली क्या करना है, सर्जरी करना है, सर्जरी सर्जरी करके उसे हम हटा देंगे वहाँ से। तो ये क्या हुआ, ये ज़्यादा ईजी है ना, खतरनाक उतना ज़्यादा नहीं है। बट मैलिग्नेंट में क्या होता है कि अपने ओरिजिनल पार्ट्स पाथ से, ओरिजिनल पोजीशन से ट्यूमर ब्रेक डाउन होकर के बॉडी फ्लूइड के माध्यम से।
With the help of body fluid it get spread to different part of the body. कहाँ कहाँ आप सर्जरी करोगे? बॉडी में ही फैल गया, फिर ब्रेन में आ गया, फिर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। तो मैलिग्नेंट ट्यूमर जो है वो ज़्यादा खतरनाक होता है। तो समझ में आया मैलिग्नेंट ट्यूमर क्या होता है कि प्रोलिफेरेट करता है सेल को और वो क्या करता है, माइग्रेट टू अदर सेल, ठीक है, माइग्रेट कर जाता है अदर सेल में। क्लियर है? It get it migrates to other cell. ये क्या है, ज़्यादा हार्मफुल है ना मैलिग्नेंट का, ठीक है। It migrate to the other cell also, other cell में ये माइग्रेट कर जाता है। More dangerous, more dangerous than migrate to other cell through blood, blood से भी जा सकता है, ठीक है, क्लियर है। बॉडी फ्लूइड के थ्रू अगर हम इसको बोलें तो बॉडी फ्लूइड के थ्रू ये डिफरेंट पार्ट में most more dangerous than benign tumour, benign. अब इसको, इसका एक और नाम है, एक्चुअल में जब ट्यूमर आता है ना तो एक्चुअली वो मैलिग्नेंट ट्यूमर को ही बोलते हैं, ठीक है। इसको नियोप्लास्टिक, प्लास्टिक और ट्यूमर सेल, सेल भी बोलते हैं, ठीक है। क्लियर हुआ क्या होता है ये? मास ऑफ प्रोलिफेरेटिव सेल, इसको क्या बोलते हैं? मास ऑफ प्रोलिफेरेट करता है, प्रोलिफेरेटिव सेल। ये ऐसा मास मतलब कि इसमें ग्रो होगा, ये वन पार्ट से टूटा, जैसे ये सेल है मान लो, ठीक है, ये मैलिग्नेंट ट्यूमर है, ये ब्लड वेसल्स है, ये क्या ब्लड, तो यहाँ से ये ब्रेक डाउन हुआ, मान लो यहाँ पे आ गया, यहाँ पे ब्लड में आ गया, यहाँ पे ब्लड में आ गया, या फिर कोई अदर पार्ट में भी ये स्प्रेड कर सकता है। तो वन पार्ट से अदर पार्ट तक बॉडी फ्लूइड या अदर मीडियम के थ्रू ये आ सकता है, इसलिए इसको क्या बोलते हैं, मैलिग्नेंट ट्यूमर, नियोप्लास्टिक ट्यूमर भी इसको बोलते हैं, या ट्यूमर सेल जनरली इसको हम लोग बोलते हैं। तो ये जो प्रोसेस है कौन सा, कि एक जगह से दो जगह पे, दूसरे जगह पे ये चला जाता है, इसको क्या बोलते हैं, मेटास्टेसिस। क्या बोलते हैं इसको, मेटास्टेसिस, ठीक है। Metastasis is the property of, metastasis is the Property metastasis metastasis is the property of malignant tumour. Malig बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ठीक है। Metastasis is the property of malignant tumour. एक पार्ट से दूसरे जगह पे ये चला जाता है, इस प्रॉपर्टी को हम लोग बोलते हैं। तो ये किसका है? मैलिग्नेंट ट्यूमर का प्रॉपर्टी है। क्लियर? क्वेश्चन क्या है? कॉन्टैक्ट इनहिबिशन किसका प्रॉपर्टी है? क्या है ट्यूमर सेल का? No, contact inhibition normal cell का प्रॉपर्टी है। यहाँ तक क्लियर हुआ? ओके। ये बॉडी को ज़्यादा हार्म कर सकती है। अब यहाँ पे cancer के कॉज कितने हैं, कौन कौन से कॉज, क्या क्या कॉज है cancer का जिससे हम लोग पता करें cancer हो सकता है। तो बहुत सारे केमिकल्स हैं, ठीक है, बहुत सारे रेज हैं, ठीक है, ये सब होते हैं। जैसे अभी कहीं पे चोट लगता है, मान लो कहीं पे एक्सीडेंट हो गया, चोट लगता है, तो क्या कराते हैं हम लोग? एक्सरे कराते हैं, एमआरआई कराते हैं, सीटी स्कैन कराते हैं। तो डॉक्टर आपको बोलता होगा कि मान लो आपको माइनर चोट कहीं पे लगा तो ऐसा नहीं है कि सीधे एक्सरे में पहुंच गए, नहीं, ज़्यादा एक्सरेज वगैरह नहीं कराना चाहिए, वो cancer कॉजिंग होता है, ठीक है। तो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे आप, ओके। तो cancer कॉजिंग जो मटेरियल है, एजेंट है, उसको क्या बोलते हैं? कार्सिनोजन। कार्सिनोजन। तो कॉज ऑफ, कॉज ऑफ, तो पहला पॉइंट इसमें क्या हम लोग लिखेंगे? What is carcinogen? तो cancer causing agent, causing agent is known as, cancer causing agent is known as, क्या इसको बोलते हैं? तीनों कार्सिनोजेंस बोलते हैं, जो cancer को कॉज करता है। ये बहुत सारे physical factors भी हो सकते हैं, ठीक है, बहुत सारे फैक्टर्स, ठीक है, केमिकल, बायोलॉजिकल तीनों हो सकते हैं। Physical भी हो सकता है, केमिकल भी हो सकता है और बायोलॉजिकल भी हो सकता है, ठीक है। कौन कौन से? तीनों का नाम लिख दो, ठीक है। क्या क्या हो गया? Physical factor, physics, chemistry, bio से इसको याद कर लो, ठीक है। Physical factor, chemical factor और बायो क्वेश्चन दे देगा cancer cause by only physical, chemical और बायोलॉजिकल। फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ द अबव। क्या टिक करेंगे आप? ऑल ऑफ द अबव, सारे के सारे फैक्टर से ये अफेक्ट होता है, ये कॉजिंग एजेंट होते हैं, ठीक है, बायोलॉजिकल एजेंट से होते हैं। अब जो है इसमें कुछ रेज है, ionizing ray like X rays हो गया, गामा रेज हो गया, कुछ नॉन आयोनाइजिंग रेज है, वो भी कॉज करते हैं क्या? आ, cancer. क्या लिखेंगे? क्वेश्चन इसमें आता है आयोनाइजिंग, जो आयोनाइजेशन कर सके, आयोनाइजेशन, आयोनाइजिंग रे कौन सा होता है और नॉन। ये एग्जाम्पल आपको इस किस फॉर्म में पूछेगा, ये नहीं पूछेगा cancer कॉज करता है, इसमें पूछेगा इसमें से कौन आयोनाइजिंग रे है और कौन सा इसमें नॉन आयोनाइजिंग रे है, ठीक है, ये आप ध्यान रखेंगे। तो आयोनाइजिंग एस या जेड कुछ भी लिख सकते हो, जेड कर लो। इसमें कौन सा, कौन कौन सा हो जाएगा इसमें, एक तो एक्सरे, अब समझ में आया कि ज़्यादा एक्सरे क्यों नहीं कराना चाहिए, छोटी छोटी बात पे एक्सरे कराने के लिए नहीं चला जाना चाहिए। दूसरा क्या है, गामा, तो गामा से ऐसे लिखते हैं, ठीक है, चलो मैं पूरा लिख देता हूँ, गामा रेज, गामा एक्स रेज और गामा रेज कैसे हैं, आयोनाइजिंग है। नॉन आयोनाइजिंग का एग्जाम्पल कौन सा है, यूवी रेज, ठीक है, यूवी, यूवी मतलब ultra violet, ultra violet rays जो होते हैं, अल्ट्रा वायलेट रेज कहाँ से आता है, सनलाइट पे आता है, बट उसके लिए अपन जब इकोलॉजी आप पढ़ेंगे तो ओजोन लेयर है, वो उसको क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। बट आजकल क्या है, ओजोन में भी होल हो गया है, जिसके कारण आ, ये यूवी रेज पृथ्वी पे, अर्थ पे कहीं ना कहीं धीरे धीरे पहुंचती है। वो क्या करती है, कॉज करती है। एक्चुअल में ये करते क्या है, ये डीएनए को डैमेज कर देते हैं। क्या कर देते हैं ये, डैमेज, डैमेज डीएनए, जिसके कारण क्या होता है, डीएनए डैमेज होता है और नियोप्लास्टिक यानी कि फिर क्या होता है, वो कैंसरस सेल में प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है, कैंसरस सेल में वो प्रोड्यूस हो जाता है, cancer कॉजिंग हो जाता है। क्लियर है? तो आप क्या याद रखेंगे इसमें, एग्जाम्पल्स आप याद रखें कि आयोनाइजिंग का एग्जाम्पल क्या है, एक्सरे है और गामा रे है, और नॉन आयोनाइजिंग का यूवी, एक इसमें हम लोग को पढ़ना है, अल्ट्रा वायलेट रेज है, ठीक है। अब इसमें केमिकल कार्सिनोज क्या है, टोबैको स्मोक में अगर लंग cancer का एग्जाम्पल अगर अपन एक ले लें, लंग cancer, ये केमिकल में आएगा, लंग cancer.
पढ़ रहे हैं कि जो टोबैको जो भी लोग खाते हैं, ठीक है, लंग cancer, टोबैको से खैर ओरल cancer भी हो सकता है, बट जो सिगरेट स्मोकिंग है उसके अंदर भी टोबैको होता है, ठीक है, निकोटीन प्रेजेंट होता है एक्चुअल में, उसके कारण भी cancer होती है, ठीक है। तो लंग cancer में देखा गया है उसका जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रीजन है टोबैको, ठीक है। लंग cancer किसके कारण होता है? टोबैको के कारण, ठीक है। टोबैको मतलब ऐसा मत समझना सिर्फ टोबैको स्मोकिंग में भी यूज़ होती है, ठीक है। तो टोबैको सबसे ज़्यादा आइडेंटिफाई किया गया है लंग cancer के कंडीशन में, ठीक है। तो ये किसमें आ जाएगा? केमिकल्स में आ जाएगा, केमिकल कार्सिनोजन में। वैसा केमिकल जो कार्सिनोजन को प्रोड्यूस करता है उसको केमिकल कार्सिनोजन कहेंगे, ठीक है। अब इसमें आपको ये, हाँ, एक टर्म आपको ध्यान रखना है कि cancer कॉजिंग वायरस को हम लोग क्या बोलेंगे? ऑन्कोजेनिक वायरस। Cancer कॉजिंग ऐसे वायरस जो कि cancer कॉज करते हैं, तो onco, onco is related to cancer, onco is related to cancer, तो ऑन्कोजेनिक वैसे वायरस जो cancer कॉज करते हों उसको क्या बोलेंगे हम लोग? ऑन्कोजेनिक वायरस, ठीक है। और उसके अंदर जो जीन होता है, इस वायरस के अंदर के जीन जो होता है उसको क्या बोलते हैं? वायरल, मतलब वायरस का जीन, वायरस, ठीक है, उसके अंदर जो जीन होता है उसको क्या बोलते हैं? वायरल ऑन्कोजीन, वही कॉज करता है। अब यहाँ पे कुछ, यहाँ पे वायरल सेलुलर ऑन्कोजीन एक टर्म आएगा या फिर प्रोटो ऑन्कोजीन, वो नॉर्मल सेल में होता है, ठीक है। तो डिफरेंस मैं आपको बता दूं एक नेक्स्ट पेज पे आपको क्वेश्चन कैसे पूछ सकता है, दो क्वेश्चन मैं आपको कराता हूँ, ठीक है, ध्यान से करना है इसको। सबसे पहले तो आपको पूछ लेगा सेलुलर ऑन्कोजीन, या फिर पहला आप मैं देता हूँ वायरल ऑन्कोजीन, रिलेटेड टर्म है, ठीक है, एक जैसा आपको लगेगा बट ये अलग अलग है। वायरल ऑन्कोजीन, दूसरा cellular onco, cellular oncogene. Cellular oncogene का ही दूसरा नाम है, सेलुलर ऑन्कोजीन का नाम को क्या हो गया? सी ऑन्कोजीन, या फिर इसी के नाम प्रोटो ऑन्कोजीन लिखती है। और प्रोटो ऑन्को, दोनों में डिफरेंस, दोनों में डिफरेंस क्लियर हुआ ना? मैं क्या क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि वायरल ऑन्कोजीन कहाँ पे प्रेजेंट होगा और सेलुलर ऑन्कोजीन कहाँ पे प्रेजेंट होगा, ठीक है। तो वायरल ऑन्कोजीन कहाँ पे होगा? वैसे वायरस में होगा जो किसको cancer का होगा, लेकिन जो सेलुलर ऑन्कोजीन है ये किस में होता है? ये नॉर्मल सेल में होता है, यही आपको ध्यान रखना है। जैसे ही ऑन्को का नाम आप सुनेंगे आप आंसर टिक कर देंगे वायरल सेल में होता है। नहीं, मैं क्वेश्चन के रूप में जहां पे भी करा रहा हूँ उसको आप एक्स्ट्रा अटेंशन देंगे कि सेलुलर ऑन्कोजीन या फिर इसी का दूसरा नाम है प्रोटो ऑन्कोजीन, ये किस में होता है? इन normal cells, ये नॉर्मल सेल में होता है, लेकिन वायरल, नाम में ये वायरस, ये किसमें होगा? Viral cell which causing cancer, जो cancer कॉज करते हैं में होगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन जो कि एक बार कर चुके हैं, मतलब थ्योरी में पढ़ चुके हैं हम लोग, उसको यहाँ पे देख लेते हैं कि contact inhibition, contact inhibition is property of, property of कौन सा सेल में होगा? कॉन्टैक्ट इनहिबिशन नॉर्मल सेल में होगा या फिर वायरल सेल में होगा, ठीक है, मतलब कि ट्यूमर सेल में होगा, किसमें होगा? तो contact inhibition it is a property of characteristics of normal cell. Normal cell में दो पॉइंट आई, एक तो कॉन्टैक्ट इनहिबिशन का प्रॉपर्टी होता है, दूसरा सेलुलर ऑन्कोजीन या प्रोटो ऑन्कोजीन कहाँ पे होता है? नॉर्मल सेल में होता है। क्लियर है? ये दो क्वेश्चन बहुत कॉमन है और बहुत ज़्यादा ये गलत होता है, ठीक है, ओके। अब जो नेक्स्ट अपन देखेंगे कि cancer को कैसे डिटेक्ट करेंगे, कैसे डायग्नोज करेंगे और उसका ट्रीटमेंट क्या है, ठीक है। डिटेक्शन या फिर डायग्नोसिस ऑफ cancer बहुत ज़्यादा रिसर्च का सब्जेक्ट है, इसके बारे में, इसके ट्रीटमेंट के बारे में अभी टेन परसेंट ही लोग जानते हैं। बहुत ज़्यादा रिसर्च एक्सप्लोर करने की जरूरत, बहुत लोग इसमें लगे भी हुए हैं वर्ल्ड वाइड, ठीक है। अलग अलग इंस्टीट्यूट, बहुत सारे इंस्टीट्यूट हैं सेंट cancer के नाम पे इंस्टीट्यूट, ठीक है, ओके। तो cancer का डिटेक्शन और डायग्नोसिस कैसे होगा? सबसे पहले मैं बता चुका हूँ कि अगर cancer शुरुआत में पता चल जाए तब तो बहुत अच्छी बात है और बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर लेट हो जाता है ना, बहुत मुश्किल हो जाता है ट्रीटमेंट, फिर कोई उपाय नहीं है cancer का। अगर लास्ट स्टेज में पता चले तो, तो फिर कोई भी उपाय नहीं है। थोड़ा बहुत आप डिले कर सकते हैं बट डेथ को आप नहीं रोक पाएँगे, ठीक है। तो अर्ली जो इसका आ, cancer का डिटेक्शन है वो इम्पॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो cancer डिटेक्शन जो है वो दो बेस्ड होता है। सबसे पहले किस पे? बेस्ड ऑन बायोप्सी, बायोप्सी पे, और किस पे होता है? हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज। क्या बोला? Histopathology, biopsy and हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडी, ठीक है। अब इसका नाम में ही समझो, तीन टर्म से बना हुआ है। हिस्टो कहाँ पे पढ़ा था? क्लास फोर फाइव में पढ़ते हैं ना, सेल टिश्यू, तो स्टडी ऑफ टिश्यू को क्या बोलते हैं? स्टडी, ये सब छोटी छोटी चीजें, स्टडी ऑफ टिश्यू को क्या बोलते हैं? हिस्टोलॉजी बोलते हैं ना, स्टडी ऑफ टिश्यू को हिस्टोलॉजी बोलते हैं। तो उसमें टिश्यू लेवल पे स्टडी करता है, पैथोलॉजिकल स्टडी उसका करते हैं टिश्यू का, ठीक है। बायोप्सी में क्या होता है कि किसी एक पार्ट में जहाँ पे हमें लगता है कि cancer है, उस पार्ट को क्या करते हैं, उसका एक आ, कट लेकर के उसको हम लोग माइक्रोस्कोप में स्टडी करते हैं, ठीक है। क्लियर हुआ यहाँ पे। हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज करते हैं, बोन मैरो से भी अपन देख सकते हैं ल्यूकेमिया में केस में। अब एक्चुअल में ये इसमें बायोप्सी में होता क्या है, बायोप्सी में होता क्या है, क्लियर है। तो बायोप्सी में पीस ऑफ सस्पेक्टेड टिश्यू, मान लो कि इस पार्ट में, इस पार्ट में अपने को cancer हुआ, सपोज डेट यहाँ पे मिला, ठीक है, ऐसे लंग cancer का ले लो कि लंग से, तो उसका एक सस्पेक्टेड टिश्यू, सस्पेक्टेड पीस को हम लोग लेते हैं, उसको क्या करते हैं, कट करते हैं और उसको एग्जामिन करते हैं माइक्रोस्कोप में, उसी को कहते हैं हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज, ठीक है, पैथोलॉजिस्ट इसे करते हैं। तो क्या करते हैं इसमें, a piece of suspected tissue in biopsy क्या करते हैं, पीस ऑफ सस्पेक्टेड टिश्यू को क्या करते हैं, कट इनटू थिन लेयर, उसको थिन लेयर में क्या करते हैं, थिन सेक्शन में कट करते हैं। उसके बाद ऑब्जर्व इन माइक्रोस्कोप, उसके बाद क्या करते हैं इसमें, ऑब्जर्व इन माइक्रोस्कोप, इसी को हमने क्या बोला, हिस्टोपैथोलॉजिकल स्टडीज, हिस्टोपैथोलॉजी स्टडीज जिसे बोलते हैं। क्लियर है, ऑब्जर्व करते हैं माइक्रोस्कोप में, तो इस तरह से हम लोग पता करते हैं। अब बहुत सारे टेक्निक्स हैं, और क्या है, बहुत सारे several techniques, many techniques are there, उससे भी पता कर लेते हैं। मेनी टेक्निक्स है हमारे पास, उसमें क्या क्या है। सबसे पहले तो रेडियोग्राफी में टेक्निक लाइक रेडियोग्राफी यानी कि एक्सरेज का यूज़ करते हैं, एक्सरेज में पता चल सकता है आपको, यानी कि रेडियोग्राफी। टीटी का नाम सुना होगा, एमआरआई का नाम सुना होगा। सीटी का मतलब क्या होता है, computer tomography, CT, CT scan होता है ना। तो सबसे पहले यहाँ पे भी जो भी फुल फॉर्म आए उसका नाम आप ध्यान रखेंगे, कंप्यूटेड टोमोग्राफी।
ग्राफी। अच्छा ये बताओ, क्या सीटी और एक्सरे में क्या डिफरेंस है? तो कंप्यूटर जो होता है ना, ये भी एक्सरे को यूज़ करता है। सीटी भी क्या है? क्या यूज़ करता है? एक्सरे को। बट इसमें ये डिफरेंस होता है, यूज़ एक्सरेज, लेकिन कैसा होता है? थ्री डी होता है। Three D, two D, three D समझते हैं ना? टू डी, थ्री डी, तो ये थ्री डायमेंशनल होता है। तो ये थोड़ा सा एक्सरे का एडवांस वर्जन हम लोग इसे बोल सकते हैं। Three D image of the internal object. और क्या हो सकता है? M R I, M R I हो सकता है, ठीक है। एम आर आई में क्या हम लोग लेते हैं? एम आर आई में क्या लेते हैं? एम आर आई में मैग्नेटिक फील्ड से ट्रीटमेंट, मैग्नेटिक फील्ड सॉरी इसका बेसिस होता है, मैग्नेटिक फील्ड पे ये बेस होता है। तो एमआरआई का फुल फॉर्म मैग्नेटिक रेजोनेंस, और आई से क्या हो जाएगा? मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। तो ये किस पे बेस होता है? मैग्नेटिक फील्ड पे, based on magnetic field, based on field. अब किसी भी एमआरआई जो लैब जहाँ पे एमआरआई होता है वहाँ पे बाहर जाएंगे ना तो आपको लिखा रहेगा इतना टेस्ला। टेस्ला क्या है? मैग्नेटिक फील्ड को बताता है, ठीक है, उसकी पावर को बताता है, ओके। तो ये सब कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी है डिटेक्शन के लिए। ये सब लेटेस्ट टेक्निक है, इसके बारे में आप ध्यान रखेंगे। सीटी का फुल फॉर्म, एमआरआई का फुल फॉर्म, सीटी एक्सरे पे बेस्ड होता है but three D three dimensional होते हैं। मैग्नेटिक एमआरआई का full form magnetic resonance imaging होता है, ये किस पे बेस होता है? ये मैग्नेटिक फील्ड पे बेस्ड होता है। क्लियर यहाँ पे हुआ? तो ये हमारा डिटेक्शन हो गया। अब डिटेक्शन के बाद हम लोग क्या देखेंगे? डिटेक्शन के बाद इसमें क्या-क्या ट्रीटमेंट है। तो फिर से मैं बता दूं कि इसका कोई पर्टिकुलर ट्रीटमेंट नहीं है अपने बॉडी में, मतलब कि हम लोग इसका पर्टिकुलर ट्रीटमेंट ऐसा नहीं है कि ये दिए और cancer ठीक हो गया, एंटीबायोटिक दिए और cancer सही हो गया, ऐसा नहीं होता है। शुरुआत में पता चलता है तो बहुत सारा एक कॉम्बाइन केमिकल, आयोनाइजिंग थेरेपी, सबका एक मिक्स होता है, ठीक है। तो ट्रीटमेंट में इसको हम लोग देख लेते हैं, का last part, treatment of treatment. Cancer का एक पार्टिकुलर ट्रीटमेंट नहीं है, इसमें हम लोग कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं, ठीक है। Cancer ऑफ ट्रीटमेंट में सबसे पहले हम लोग क्या देखेंगे, या तो मान लो कि सपोज हमें ब्रेन ट्यूमर हुआ, ठीक है, सपोज हमें ब्रेन ट्यूमर हुआ, तो ब्रेन ट्यूमर में क्या कर सकते हैं? पहला ऑप्शन तो ये है कि भाई सर्जरी कर दो, लेकिन सर्जरी तो हमेशा कर नहीं सकते हैं। उसको हम लोग क्या है आजकल लेते हैं रेडियोथेरेपी, रेडिएशन देते हैं। उससे क्या होता है कि जो भी cancer या ट्यूमर है वो क्या होता है, ब्रेक हो जाता है। हाँ, ये ध्यान रखना होगा हमें, ध्यान रखना होता है cancer के ट्रीटमेंट की सपोज डेट कि cancer किसी पार्ट में है तो वहाँ पे अगर हम रेडिएशन यूज़ कर रहे हैं तो वो अपने अगल बगल नॉर्मल सेल को अफेक्ट नहीं करे। अगर वो अगल बगल नॉर्मल सेल को अफेक्ट कर दे तो फिर क्या फ़ायदा उस ट्रीटमेंट का? जितना वो सही करेगा उससे ज़्यादा वो हार्म बॉडी को कर देगा। तो ये सब इसके ड्रॉबैक्स हैं कि cancer मान लो इस पार्ट में है तो वहाँ पे हम लोग आयनाइजेशन सॉरी रेडिएशन देते हैं तो उसके अगल बगल सेल अगर अफेक्ट हो जाते हैं तो ये हमारे लिए प्रॉब्लम है। तो क्या क्या ट्रीटमेंट होंगे? सबसे पहले तो सर्जरी हो गया, दूसरा रेडिएशन थेरेपी और तीसरा इम्यूनोथेरेपी। तो ट्रीटमेंट में क्या होगा? सर्जरी, दूसरा रेडिएशन थेरेपी दे सकते हैं और तीसरा इम्यूनो इम्यूनोथेरेपी। एक्चुअल में मैं बता दूं, जब एनसीईआरटी आप पढ़ेंगे आगे तो लिखा हुआ है ना कि हम लोग कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं इसमें, ठीक है। ऐसा नहीं कि एक दे दिए सही होगा, एक्चुअल में कॉम्बिनेशन यूज़ किया जाता है। नाउडेज ये तो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, ठीक। तो इसमें समझ में आ गया, इन रेडियोथेरेपी हम लोग क्या करते हैं, ट्यूमर सेल को क्या करते हैं, किसी पार्ट में ट्यूमर है तो वहाँ पे रेडिएशन सेंड करते हैं, वो उसको लीदल यानी कि डेथ कर देता है, उसको वहाँ पे मार देता है। कीपिंग सराउंडिंग सेल अनअफेक्टेड, अगल बगल के सेल जो है उसको नॉर्मल ही रखना है, उसको साइड इफेक्ट, उसका इफेक्ट नेगेटिव इफेक्ट नहीं होना चाहिए रेडिएशन का, ये थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। उसके बाद रेडिएशन थेरेपी सर्जरी में क्या है, रिमूव कर दिए वहाँ पे। इम्यूनोथेरेपी मतलब इम्यूनोसप्रेसेंट ड्रग्स कुछ देते हैं हम लोग। कुछ इसके साइड इफेक्ट, सबसे पहले तो जान ले कि cancer के में मोनली क्या बहुत सारे साइड इफेक्ट्स होते हैं, ठीक है। इसके बहुत सारे साइड, सबसे मोस्ट कॉमन क्या होता है, हेयर लॉस। हेयर लॉस हो जाता है cancer के केस में। और क्या हो सकता है, अनीमिया हो सकता है और ईटीसी, अनीमिया हो भी हो सकता है, ठीक है, एंड मेनी मोर। कॉमन होता है, हेडेक हो सकता है आपको, माइग्रेन हो सकता है, बहुत सारे साइड इफेक्ट आपको इन ड्रग्स का आपको हो सकता है आपके ऊपर। अब इसमें most of the cancer are treat combination of this, ये लाइन आप ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। But most of the cancer are treated by combination of, combination of किसका किसका कॉम्बिनेशन रहेगा, तीनों। कीमोथेरेपी दे रहे हैं तो कीमोथेरेपी का कॉम्बिनेशन होगा surgery and radiotherapy, combination of surgery साथ में उसको कीमोथेरेपी देंगे, कीमोथेरेपी और साथ में क्या देंगे, इम्यूनोथेरेपी, सॉरी रेडियोथेरेपी। कुछ इम्यूनो सप्रेशन ड्रग मतलब कि देंगे कि ऐसा ड्रग्स जो क्या करे, इम्यून सिस्टम को थोड़ा सा अपग्रेड करे, रेडियोथेरेपी। क्लियर है? सर्जरी, कीमोथेरेपी एंड रेडियोथेरेपी, इसका कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं, इसका कॉम्बिनेशन यूज़ करते हैं। क्लियर है? तो ये अपना यहाँ पे cancer लगभग कंप्लीट होता है। पेशेंट जो होते हैं सम गिवन लाइक, हाँ एक पॉइंट यहाँ पे आएगा, अल्फा इंटरफेरोन का यहाँ पे एक डिस्कशन है, यहाँ पे लिख रहा हूँ अल्फा इंटरफेरोन का डिस्कशन। सर अब ये क्या है, बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स। क्वेश्चन ये आएगा कि what is alpha interferon, उसके साइड में ये रहेगा चार स्टेटमेंट। तो बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर को हम लोग क्या करते हैं, अल्फा, उसका फंक्शन क्या है, activate immune system and destroy tumour. Immune system को क्या करता है, एक्टिवेट करता है। तो बायोलॉजिकल लास्ट पॉइंट अपना छूट रहा था, बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर, ये क्या करता है, ये एक्टिवेट करता है immune system and destroy. Simple यही लाइन आपको मिलेगा एनसीईआरटी को कि अल्फा इंटरफेरोन है क्या, इंपॉर्टेंट है। क्लियर है यहाँ पे अल्फा इंटरफेरोन का बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स मॉडिफायर है, ठीक है, और साथ में साथ ये ट्यूमर को डिस्ट्रॉय करता है। तो इस तरह से अपना एनसीईआरटी का जो डिजीज वाला पार्ट है वो लगभग फिनिश होता है। ओके, अब इसके बाद अभी तक हमने जितना पढ़ा आप एक बार इसका रिवीजन करना अच्छे से, ठीक है। आज हमने दो टॉपिक कवर किया, एड्स एंड cancer. एड्स जिसमें कि इन्फेक्शियस है, उसका साइन एंड सिम्टम्स, ठीक है, उसका ट्रीटमेंट, उसका टेस्ट क्या है ये पढ़ा। फिर cancer में हम आए, cancer में उसका जो नॉर्मल सेल और can, cancer cell का जो प्रॉपर्टीज़ है वो थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, वो ध्यान रखेंगे। उसके बाद cancer के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, एनसीईआरटी में इतना नहीं है, लंग्स cancer हो गया, ब्रेन cancer हो गया, ब्लड cancer, ल्यूकेमिया इसको बोलते हैं, ठीक है। और कौन सा cancer है, सर्वाइकल cancer है, प्रोस्टेट cancer है, ब्रेस्ट cancer है, फीमेल में बहुत कॉमन आजकल है, ठीक है। उसके अलावा सर्वाइकल cancer है, तो बहुत सारे cancer के टाइप्स हैं, जनरल आप ध्यान रखेंगे, बट एनसीईआरटी में ये सब नहीं दिया हुआ है। Cancer का ट्रीटमेंट देखें हम लोग, ओके। फिर ट्यूमर के टाइप देखें, दो तरह के ट्यूमर होते हैं, मैलिग्नेंट ट्यूमर और दूसरा बिनाइन ट्यूमर। मेटास्टेसिस बहुत इंपॉर्टेंट है कि metastasis is the characteristics of, metastasis किसका कैरेक्टरिस्टिक्स है, तो मैलिग्नेंट ट्यूमर का कैरेक्टरिस्टिक्स है, जो कि एक पार्ट से होता है और स्प्रेड करके बॉडी के अदर अदर पार्ट में चला जाता है। फिर cancer का डायग्नोसिस देखें, cancer का ट्रीटमेंट देखें, जनरली तीनों के कॉम्बिनेशन से cancer को ट्रीट किया जाता है। पेशेंट को अल्फा इंटरफेरोन भी दिया जाता है क्योंकि ये बॉडी में क्या करता है, बायोलॉजिकल रिस्पॉन्स को मॉडिफाई करता है, अपग्रेड करता है, साथ ही साथ इम्यून सिस्टम को एक्टिवेट करता है और ट्यूमर को डिस्ट्रॉय करता है। तो इस तरह से अपना cancer के साथ साथ कंप्लीट डिजीज वाला पोर्शन कंप्लीट होता है। अब हमारा क्या बच गया है, लास्ट टॉपिक बचा है drugs, alcohol and abuse. Drugs कौन कौन से प्रिविलेंट हैं, एनसीईआरटी में जो गिवन है तीन चार ड्रग्स, उसके बारे में पढ़ना है। उसका एब्यूज़ बहुत ज़्यादा हो रहा है, मोस्ट 18 टू 25 ईयर में एनसीईआरटी मेंशन करती है यंगस्टर्स में। तो उसका प्रिवेंशन क्या है, ठीक है, उसके अवेयरनेस के बारे में, उसके साइड इफ़ेक्ट्स क्या हैं, सारा डिटेल हम लोग नेक्स्ट क्लास में देखेंगे। ओके, तो that's all for today, that's all for today. आप जितना पढ़ाया जाए उसको रिवीजन कीजिएगा। लास्ट लेक्चर में जितना हमने पढ़ा उसके साथ साथ इसमें पढ़ा, तीन लेक्चर अपना होल हो चुका है अभी तक। अब एक से दो लेक्चर में हम लोग फिनिश कर देंगे इस चैप्टर को, ठीक है। तो that's all for today, thank you.